हेलो फ्रेंड्स, ये हेलो एल्केन और हेलो एरीन का फर्स्ट वीडियो है और आज हम लोग इस वीडियो में Haloalkanes की मेथड ऑफ प्रिपरेशन और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारा क्या है मेथड ऑफ प्रिपरेशन में पहला फ्रॉम एल्कोहल। एल्कोहल से कैसे बनाते हैं? देखिए इसमें क्या होता है, एल्कोहल की रिएक्शन हम लोग आ, है, मतलब कि हाइलाइट के साथ करा देंगे Z N C L two की प्रेजेंस में, तो हमारा क्या बन जाएगा, एल्किल हैलाइड बन जाता है, प्लस वाटर जो होता है हमारा बाहर निकल जाता है। और फिर जैसे एल्कोहल की रिएक्शन आप लोग सोडियम ब्रोमाइड के साथ सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में करा देंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, एल्किल ब्रोमाइड बन जाएगा। ये जो होता है ना आर, ये Z N C L two जो होता है, ये हमारा जो होता है लुकास टेस्ट भी देता है, तो अभी इसकी ज़रूरत नहीं है, ये हम लोग एल्कोहल वाले चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो और हमारा क्या है, आ, ये देखिए थ्री मोल एल्कोहल की रिएक्शन जब हम लोग पी एक्स थ्री के साथ कराते हैं तो थ्री मोल हमारा क्या बन जाता है, एल्किल हैलाइड बन जाता है। और, और देखिए एल्कोहल की रिएक्शन जब हम लोग फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ कराते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, एल्किल क्लोराइड बन जाता है। और जो ये हमारा होता है, ये हमारी जो होती है एस एन टू रिएक्शन होती है, इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया कि ये जो हमारा होता है S N two reaction represent करता है। और यहाँ पे देखिए, और ये हमारा क्या है, यहाँ पे जो होता है एल्कोहल की रिएक्शन हम लोग रेड फास्फोरस एक्स टू के साथ कराएंगे तो हमारा एल्किल हैलाइड बनता है। और ये हमारा जो होता है ये भी हमारा एस एन टू रिएक्शन देता है। और हमारा है जब हम लोग एल्कोहल की reaction S O C L two, इसको हम लोग क्या कहते हैं, डार्जिन्स रिएजेंट भी कहते हैं एस ओ सी एल टू को, तो कराते हैं हम लोग तो हमारा क्या बन जाता है, एल्किल क्लोराइड बन जाता है, प्लस एस ओ टू बाहर निकल जाता है। तो ये हमारे जो हो गए एल्कोहल के साथ रिएक्शन कि एल्कोहल से हम लोग कैसे एल्किल हैलाइड बनाते हैं, ये हो गया। अब रिएक्टिविटी एल्कोहल में क्या होता है ये देख लेते हैं। हमारा जो थ्री डिग्री एल्कोहल होता है ज़्यादा रिएक्टिव होता है, और टू डिग्री अल्कोहल जो होता है वो थोड़ा कम रिएक्टिव होता है, और वन डिग्री जो एल्कोहल होता है ये बहुत ही कम रिएक्टिव होता है। तो इसे हम लोग को याद रखना है।
तो अल्कोहल में नहीं सॉरी फिर हम लोग अल्कोहल में इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन में देखते हैं कि पहला क्या है, free radical halogenation. Free radical halogenation में क्या होता है, देखिए इसमें जो होता है मोनोक्लोरिनेशन इसका जो होता है, देखिए ये जो होता है इसका पूरे का मोनोक्लोरिनेशन होता है। तो इसमें क्या होता है, एल्केन की रिएक्शन हम लोग C L two ultraviolet light के साथ हम लोग कराते हैं तो हमारा जो होता है एल्किल हैलाइड बन जाता है। इसका जो टोटल हो जाता है ये हमारा हो जाता है मोनोक्लोरिनेशन इसका हो जाता है। और जब हम लोग इसका सेकेंड है बाई इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन जब हम लोग कराते हैं, जब हम लोग टालुइन की रिएक्शन एक्स टू के साथ मतलब हैलाइड ग्रुप के साथ आयरन डार्क में कराते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, आर्थो हेलो टालुइन और पैरा हेलो टालुइन बन जाता है। आर्थो हेलो टालुइन और पैरा हेलो टालुइन हमारा बन जाता है। और इससे जो होता है हमारा फ्लोरीन कंपाउंड जो होता है वो नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि वो जो होता है बहुत ही ज़्यादा हाई रिएक्टिव होता है, इसलिए उसे हम लोग नहीं बना सकते। इससे हम लोग क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन बना सकते हैं, लेकिन हम लोग फ्लोरीन नहीं बना सकते क्योंकि फ्लोरीन जो होता है हाई रिएक्टिव होता है, इसलिए। और हमारा सी क्या है, सेंडमायर रिएक्शन। हम लोगों ने उस वाले वीडियो में सेंडमायर रिएक्शन के बारे में डिस्कस किया था, लेकिन अगेन हम लोग इस वीडियो में सेंडमायर रिएक्शन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर वाइज। तो इसमें क्या होता है, एनिलीन की रिएक्शन हम लोग N A N O two plus H X के साथ कराते हैं दो सौ तिहत्तर से दो सौ अठहत्तर केल्विन टेम्परेचर के साथ, तो हमारा क्या बन जाता है, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड बन जाता है, सॉरी हैलाइड बन जाता है। और डाइजोनियम क्लोराइड की जब हम लोग सी कॉपर क्यूप्रस हैलाइड के साथ कराते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, एरिल हैलाइड बन ले, बना लेता है। और हम लोग एक्स की जगह पे क्या लिख सकते हैं, क्लोरीन लिख सकते हैं, ब्रोमीन लिख सकते हैं। जब हम लोग डाइजोनियम क्लोराइड की रिएक्शन पोटेशियम आयोडाइड के साथ कराएँगे तो हमारा क्या बन जाएगा, आयोडोबेंजीन बन जाएगा और हमारा क्या एन टू बाहर निकल जाता है। और हमारा नेक्स्ट क्या है, फ्रॉम एल्केन्स। तो एल्केन्स से हम लोग कैसे बनाते हैं एल्किल हैलाइड, एल्किल हैलाइड। तो इसमें क्या होता है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड। जब हम लोग हाइड्रोजन हैलाइड के इसमें एडिशन कर देते हैं, जैसे एथिलीन में हाइड्रोजन हैलाइड का रिएक्शन कर देंगे तो ये हमारा जो होगा डाई हेलो ग्रुप बना लेता है। और हमारा नेक्स्ट क्या है, इसमें भी जो है एडिशन ऑफ हैलोजन्स, इसमें हाइड्रोजन हैलाइड का एडिशन हुआ, इसमें हैलोजन्स का जो होगा हमारा एडिशन होगा। तो इसमें भी जो एथिलीन में B R two C C L four के साथ इसका वो करा देंगे, रिएक्शन करा देंगे तो हमारा क्या बना लेगा, वीक डाई ब्रोमाइड बना लेता है।
हमारा नेक्स्ट है हैलोजन एक्सचेंज। हैलोजन एक्सचेंज में क्या होता है, एल्किल हैलाइड की रिएक्शन हम लोग सोडियम आयोडाइड के साथ करा देते हैं तो हमारा क्या बन जाता है, एल्किल आयोडाइड बना लेता है। ये जो हमारी होती है फिंकलस्टीन रिएक्शन होती है। और मेथिल ब्रोमाइड की रिएक्शन सिल्वर फ्लोराइड के साथ कराएँगे तो हमारा क्या बनाता है, एल्किल फ्लोराइड बना लेता है। ये जो हमारा होता है स्वार्ट्स रिएक्शन होता है। एल्किल हैलाइड की फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो हमारा ये जो होता है ये फिजिकल यहाँ होगा, ये यहाँ पे हमारा फिजिकल होगा। तो इसकी हम लोग सॉरी एक मिनट, फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो जो हमारा एल्किल हैलाइड होता है ये जो हमारा होता है जब प्योर होता है ना तो ये जो होता है कलरलेस होता है। और ये जो हमारा ब्रोमाइड और आयोडाइड होता है जब इस पर लाइट लगती है ना तो ये कलरफुल हो जाता है, इसमें कलर होने लगता है। और इसके मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो हमारा जो होता है आयोडीन, आयोडीन सबसे ज़्यादा इसका जो होता है मेल्टिंग पॉइंट, इसका जो होता है बॉइलिंग पॉइंट होता है, सॉरी हाँ बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा आयोडीन का होता है, then bromine, then chlorine, then fluorine. ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसमें जो magnitude of van der Waals forces जो होते हैं ना इंक्रीज होते हैं, इसलिए इसकी मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होती है, मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट। जब वो नंबर जैसे ब्रांचेस जब इंक्रीज़ होती है ना तो हमारा जो होता है बॉइलिंग पॉइंट भी जो हमारा होता है इंक्रीज़ होता है। और डेंसिटी की बात करें, डेंसिटी की बात करें तो डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी जो होती है हमारी नंबर ऑफ कार्बन्स जब इंक्रीज़ होते हैं तो हमारी जो होती है डेंसिटी भी जो होती है हमारी इंक्रीज़ होती है। जैसे हैलोजन एटम जब इंक्रीज़ होगा, एटॉमिक मास इंक्रीज़ होगा, उसके इंक्रीज़ होने के साथ साथ डेंसिटी भी जो हमारी होती है इंक्रीज़ होती है। और सॉल्युबिलिटी की बात करें तो हमारा जो होता है हेलो एल वाटर जो होता है, हेलो एल्केन जब जब हेलो एल्केन वाटर में होता है तो इसकी जो सॉल्युबिलिटी होती है तो लो होती है, बहुत ही ज़्यादा इसकी सॉल्युबिलिटी जो होती है लो होती है। और इसकी हम लोग केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो ये जब हम लोग reaction of haloalkanes chemical property में जब हम लोग हेलो एल्केन्स के साथ रिएक्शन कराते हैं तो ये हमारा तीन टाइप का रिएक्शन देता है, एक न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन और एक एलिमिनेशन रिएक्शन और एक हमारा होता है रिएक्शन विद मेटल्स। तो हम लोग कुछ न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के बारे में बस डिस्कस कर ले रहे हैं और बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो हमारा इसमें क्या होता है, जब हम लोग यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है और यहाँ पे जो हमारा है जो है रेजेंट, इसमें जो होता है एक पार्शियल पॉजिटिव हो जाता है, एक पार्शियल निगेटिव हो जाता है। और जो हमारा यहाँ होता है पीछे से हमारा न्यूक्लियोफाइल जो होता है यहाँ अटैक कर देता है। तो यहाँ पे जैसे हम लोग ले लिए एल्किल हैलाइड की रिएक्शन ए जी ए जी सी एन के साथ हम लोग कराते हैं तो ये हमारा जो होता है एन सी बना लेता है, प्लस ए जी एक्स बाहर निकल जाता है। और जब हम लोग एल्किल हैलाइड की रिएक्शन के सी एन के साथ करा लेते, कराते हैं तो ये डायरेक्टली सी एन बना लेता है। ऐसा क्यों होता है? जो के सी एन होता है ना, इसमें जो होता है आयनिक बॉन्ड प्रेजेंट होता है, तो आयनिक बॉन्ड जो प्रेजेंट होता है, आयनिक बॉन्ड को हम लोग जल्दी से तोड़ सकते हैं, तो इसलिए जो होता है ये टूट जाता है, तो ये डायरेक्टली सी एन बना लेता है। लेकिन ए जी सी एन ऐसा क्यों नहीं करता? क्योंकि इसमें जो होता है कोवैलेंट बॉन्ड प्रेजेंट होता है। जो कोवैलेंट बॉन्ड होता है इसे हम लोग आसानी से नहीं तोड़ सकते। तो कोवैलेंट बॉन्ड जो होता है हमारा नाइट्रोजन में वन पेयर इलेक्ट्रॉन जो होता है प्रेजेंट होता है, तो ये जो हमारा होता है जल्दी से जाके रिएक्ट कर लेता है, तो ये हमारा जो होता है एन सी बना लेता है, इसलिए ये ऐसा होता है। और हमारा सी क्या है, इसमें जो है आर एक्स की रिएक्शन के एन ओ के साथ हम एन ओ टू के साथ कराएंगे तो ये हमारा जो होता है ओ नाइट्राइडो बना लेता है। और ये ए जी एन ओ टू के साथ कराएंगे, सिल्वर नाइट्राइड के साथ हम लोग कराएंगे तो हमारा ये बन, क्या बना लेता है, C H three C H two N O two nitro बना, नाइट्रो ग्रुप बनाता है। लेकिन ये जो हमारा होता है ओ नाइट्राइडो ग्रुप बना लेता है। I hope आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। कुछ मिस्टेक्स हैं आप कमेंट कर सकते हैं अगर कुछ मिस्टेक हो मेरी वीडियो में तो। Thank you.